नागरिक्ता संचोधन कानून को लेकर अलीगड मुसलिम विश्व विद्याले में चात्र चात्राओं का विरोध प्रदर्शन जारी है इस बार चात्रों ने एक नई अंदाज में अपना विरोध जटाया चात्रों ने धरना इस्थल पर एक नजरबंदी केंद्र बना कर उसको डिटेंशन सेंटर का नाम दिया और चात्रों ने खुद को उस केंद्र में बंद कर सरकार से C.A.A. वापस लेनी की मांग की चात्रों ने साथ ही लोगों से इस प्रदर्चन में मदद करने की अपील की उन्होंने कहा कि पिये मोदी हम लोगों को ऐसे ही डिटेंशन सेंटर में डालना चाहती हैं ये हमने एक दिखाने के लिए लोगों को समझाने के लिए कि एक बावेसियत के अंदर बिल्कुल घुसते ही सबसे पहले दाये हाथ पे डिटेंशन सेंटर में इसलिए डाला गया कि सबसे पहली सीड़ी अगर आप लोगों ने आवाज नहीं उठाई आप लोग युनाइट होकर के नहीं लड़े इस काले कानून के खिलाफ तो यही सबसे पहला घर होगा जिसको हम इस शाय ने प्लान किया है जिसको नरेंद मोतिकी के सरकार ने प्लान किया है क्योंकि उन्हों ने ये तैय कर लिया था कि मुसल्मानों को दोयम दर्जे का नागरिक बनाना है उन्होंने ये तैय कर लिया था कि पुरह हिंदुस्तान को आपस में हिंदु मुस्लिम करा देना है उन्होंने तैय कर लिया था कि बाकाइदा ये नफरत की राजनीती दम पे जिस तरह उन्होंने 2014 में आए वो ऐसे करते करते वो एक तरफ नफरत इतना ज़ादा बो देंगे कि फिर से बटवारे का नौबत आ जाएगी वही जैसे 1947 में बता है लेकिन अलहामदुलिल्ला मुबारागबाद का मुस्तहक है पूरा हिंदुस्तान सारे वो हिंदु भाई, सारे वो सिक, सारे वो क्रिश्चन, सारे वो ज्यूज, सारे वो पार्सीज जो मिल करके मुसलमानों के खिलाब बनाए हुए इस कालय कानून को सास में मिल कर लड़ रहे एम्यू में चात्रों ने बाबे सयद गेट पर चल रहे धरना प्रदर्चन के बाद आंदोलन स्थल पर डिटेंशन सेंटर बनाया और CAA का विरोध जताया प्रदर्चन कर रहे चात्रों का कहना है कि सरकार को रोजगार जैसे मुद्दों पर काम करना चाहिए आसाम में लोग ने डिटेंशन सेंटर बनाये हैं वहाँ पर स्पेस नहीं है लोग सही से रहनी पा रहे हैं और डूसरी बात ये रही कि इतने लोग अगर डिटेंशन सेंटर में जाएंगे तो उन लोगों के मेडिकल का खर्चा खाने पीने का खर्चा वो कैसे गौ़र्मेंट उठाएगी हमारी गौ़र्मेंट की खुद हालत इत्ती खसता है एकनौमिक डाउन है बिल्कुली बेरोजगारी बढ़ती जा रही है तो इन सब चीजों से फायदा कुछ नहीं है हमारी गौ़र्मेंट को इस चीज को NRC और NPR और ECE की जो कानून लेके आ रहे हैं इस चीज को और जित्पे से हटना चाहिए इन लोगों को क्योंकि इससे कोई फायदा होने वाला नहीं है इन लोगों को AMU में हिंसा भी हुई थी जिसके बाद विश्विद्यलय को कुछ दिनों के लिए बंद भी कर दे गया था पंजाब केसरी टीवी के लिए अलीगर से अरजुन देव वाशिने की रिपोर्ट